हेलो स्टूडेंट्स, मार्क्स के विचारों के अध्ययन की श्रृंखला में अब हम मार्क्सवाद और प्रतिष्ठित सिद्धांत के बीच में संबंध की विवेचना करेंगे। स्वयं साम्यवादी मानते हैं कि मार्क्सवाद प्रतिष्ठित सिद्धांत का विकसित रूप है। ऐसा लेनिन ने भी कहा है। जीडन रिस्ट का कहना है कि मार्क्सवाद प्रतिष्ठित सिद्धांत के तने पर लगी हुई एक कलम है। कुछ इतिहासकार इनको प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों की परंपरा में ही मानते हैं, परंतु ऐसा करना उचित नहीं है। प्रतिष्ठित सिद्धांतवादी मूलतः मुक्त अर्थव्यवस्था के समर्थक थे। मार्क्स समाजवादी परंपरा में ही आने चाहिए। लेब्रियोला ने लिखा है, पूंजी नामक ग्रंथ समाजवादी अर्थशास्त्र की भूमिका न होकर पूंजीवादी अर्थशास्त्र का केवल उपसंहार है। शुम्पीटर का कहना है कि रिकार्डो को मार्क्स का गुरु माना जाना चाहिए, न केवल सिद्धांत को मानने वाले रिकार्डो की पद्धति भी अपनाने के लिए। KARL MARX ने प्रतिष्ठित अर्थशास्त्र को ही स्वीकार नहीं किया, उन्होंने पूंजीवाद की भी बहुत तारीफ की है। किसी समय पूंजीवादी व्यवस्था अत्यंत क्रांतिकारी थी और समाज में उत्पादन बढ़ाने एवं आविष्कारों के लिए बहुत अधिक उपयोगिता थी। उन्होंने इसका समर्थन किया है और इस पर विस्तार से लिखा है। अब मार्क्सवाद और प्रतिष्ठित विचारधारा में यदि हम समानता की बात करें तो सबसे पहले समानता में आता है मूल्य का श्रम सिद्धांत। एडम स्मिथ और रिकार्डो की देन है मूल्य का श्रम सिद्धांत। मार्क्स ने केवल सामाजिक रूप से आवश्यक श्रम ही मूल्य का आधार है, यह वाक्य जोड़कर कुछ भिन्नता पैदा कर दी थी। दो वस्तुओं में विनिमय की दर श्रम पर ही आधारित होती है, ऐसा मार्क्स ने माना। यह बात रिकार्डो ने बताई थी। दूसरी समानता है मजदूरी का सिद्धांत। रिकार्डो के जीवन निर्वाह का सिद्धांत को मार्क्स ने ज्यों का त्यों मान लिया है। मार्क्स के अनुसार मजदूरी मजदूर के भोजन आदि के व्यय के बराबर होती है, ऐसा मार्क्स ने कहा है और इसी पर उनका अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत भी आधारित है।
अगर अन्य समानताओं की बात करें तो मार्क्स के लगान और लाभ संबंधी विचार भी रिकॉर्डों से मिलते जुलते हैं। व्यापारिक मंदी के सिद्धांत के विषय में उन्होंने जेबी से को त्याग कर मॉल्थस की बात मानी है। मॉल्थस के अनुसार मार्क्स भी मानते हैं कि मजदूरी कम होने से समाज की क्रय शक्ति कम हो जाती है और इस कारण अति उत्पादन होता है। यद्यपि मजदूरी कम होने के दोनों के कारणों में अंतर है। मार्क्सवाद और प्रतिष्ठित विचारधारा में भेद भी हैं। समानता की बात अगर हमने करी तो इसका यह अर्थ नहीं है कि मार्क्स और प्रतिष्ठित विचारधाराओं में कोई अंतर नहीं है। यथार्थ में मार्क्स कई आधारभूत विषयों में प्रतिष्ठित विचारकों से भिन्न है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों ने समाज की आर्थिक तथा सामाजिक रचना को लगभग स्थायी मान लिया, परंतु मार्क्स ने इतिहास को निरंतर परिवर्तनशील और विकासशील समझा। रिकॉर्डों एवं माल्थस के अनुसार गरीबी और व्यक्तिगत संपत्ति के स्थायी लक्षण हैं, किंतु मार्क्स ऐसा कुछ नहीं मानते। प्रतिष्ठित अर्थशास्त्र के नियमों के अनु को भी लगभग शाश्वत मानते थे। मार्क्स के अनुसार आर्थिक नियम शाश्वत नहीं होते। प्रत्येक अर्थव्यवस्था को, चाहे वह पूंजीवादी हो या समाजवाद, अपने नियम होते हैं। इस बात की ओर प्रसिद्ध मार्क्सवादी विचारक एवं लेनिन के सहयोगी ट्रॉट्स्की ने अपने ग्रंथ living thoughts of Karl Marx में ध्यान दिलाया है। उन्होंने कहा, लिखा है कि मार्क्स के का उद्देश्य अर्थशास्त्र को सहयोग करना था, अर्थशास्त्र के शाश्वत नियमों को खोजना नहीं था। वे इस प्रकार के नियमों का अस्तित्व नहीं मानते थे। मानव समाज के विकास का इतिहास अनेक आर्थिक व्यवस्थाओं का क्रम है और प्रत्येक व्यवस्था अपने स्वयं के नियमों से संचालित होती है। प्रतिष्ठित विचारकों की इस मान्यता में अनेक अर्थशास्त्रियों को निराशावादी बना दिया है। खासतौर से माल्थस एवं एडम स्मिथ को भविष्य के विषय में निराश कर दिया है। इसके विपरीत KARL MARX के पूरे साहित्य में आशा का संदेश है। समाजवाद वह उज्जवल भविष्य है जिसे मजदूरों को प्राप्त करना चाहिए, ऐसा आह्वान है। KARL MARX ने कई प्रतिष्ठित सिद्धांतों को अस्वीकार भी किया है। उदाहरण के लिए मार्क्स को माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत अमान्य है।
निर्धनता और भुखमरी को वे जनसंख्या की वृद्धि का कारण नहीं, वरन पूंजीवादी शोषण का परिणाम मानते हैं। पूंजीवाद की समाप्ति के बाद ही जनसंख्या की वृद्धि से उत्पन्न खतरा समाप्त हो जाएगा। साम्यवादी चीन का अनुभव माल्थस के सिद्धांत की सच्चाई को प्रकट करता है। इस प्रकार मार्क्स ने जेबीसी के बाजार नियम को अस्वीकार किया है। वह यह नहीं मानते कि पूर्ति अपनी मांग स्वयं पैदा करती है। उनके अनुसार मंदी पूंजीवादी व्यवस्था का अनिवार्य लक्षण है। अब प्रश्न यह उठता है कि क्या मार्क्स के विचार मौलिक हैं? यह प्रश्न काफ़ी विवादग्रस्त है। सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि मौलिकता का अर्थ क्या है। मौलिकता बहुधा नवीनता के अर्थ में समझी जाती है। यदि कोई विचारक बिल्कुल नवीन सिद्धांत का प्रतिपादन करता है, तब उसे सामान्य अर्थ में मौलिक कहा जाता है। इस अर्थ में मार्क्स को बहुत अधिक मौलिक नहीं कहा जा सकता। न केवल मार्क्स, बल्कि अधिकांश विचारकों को भी अधिक मौलिक नहीं माना जा सकता। कारण यह है कि सिद्धांत के विकास का एक क्रम होता है और उसका एक इतिहास और एक परंपरा होती है, जिसे विभिन्न विद्वान क्रमशः विकसित करते रहते हैं। कोई भी सिद्धांत सहसा उत्पन्न नहीं हो जाता। KARL MARX के आर्थिक चिंतन का भी इसी प्रकार से इतिहास है। Hegel, Feuerbach, Adam Smith, Ricardo, Malthus, Saint Simon, Sismondi, Robertson, Proudhon, Stein आदि विद्वानों ने अलग अलग मार्क्स की बताई हुई अधिकांश बातें पहले से ही बता दी थी। उनका द्वंद्वात्मक क्रिया का सिद्धांत हीगल के ही की ही then है। रॉबर्टसन को समाजवाद का रिकार्डो भी कहा जाता है। मूल्य का सिद्धांत रिकार्डो का आया। वर्ग संघर्ष का सिद्धांत वॉन स्टैम ने अपने ग्रंथ में बताया। परंतु KARL MARX की मौलिकता इस बात में है कि उन्होंने इन सिद्धांतों में संशोधन किया और केवल उन्हीं सिद्धांतों का चयन किया जिसको उन्होंने सही समझा। हीगेल की व्याख्या का प्रयोग उन्होंने भौतिकवादी विकास क्रम में किया है। यही बात उन्हें अन्य सिद्धांतों के विषय में है। नवीनता के अर्थ में भी मार्क्स ने कई नवीन बातें कही थी। समाजवाद को उन्होंने भावुकता एवं आदर्शवाद से सर्वथा मुक्त किया है और इस अर्थ में उसे एक वैज्ञानिक आधार दिया है। यह उनसे और उनके पूर्व के समाजवादियों में प्रधान अंतर है। यद्यपि बहुत से आलोचक ये मानते हैं कि मार्क्स की वैज्ञानिकता भी अंतोगत्वा एक नैतिक आदर्श पूर्ति का साधन ही है। सिद्धांत चाहे जहाँ से लिए हों, मार्क्स की व्यवस्था सर्वथा मौलिक है। इन सिद्धांतों के आधार पर जो विचारधारा उन्होंने निर्मित की है, वह अन्य विचारधाराओं से सर्वथा भिन्न है। मौलिकता का एक अन्य अर्थ यह भी होता है, सत्य बनाया नहीं जाता, देखा या खोजा जाता है। यदि कोई विचारक स्वयं अपने अनुभव के आधार पर कोई बात कहता है तो बात नवीन होने पर भी, नवीन नहीं हो तो भी उसे मौलिक कहा जाना चाहिए। इस अर्थ में मार्क्स सर्वथा मौलिक कहे जा सकते हैं, क्योंकि उन्होंने किसी भी ऐसी बात को नहीं माना जो उनके तर्क या बुद्धि के विपरीत हो या उनके अनुभव से मेल नहीं खाती हो। मार्क्स किसी विशेष विचार, विचारक के अनुयायी नहीं कहे जा सकते, प्रशंसक तो कहे ही नहीं जा सकते। सभी विद्वानों की उन्होंने टीका की है। इन लेखकों के निष्कर्ष भी KARL MARX के निष्कर्षों से भिन्न हैं। स्टीन ने वर्ग संघर्ष का वर्णन किया है, परंतु वे नहीं मानते कि संसार में इसका परिमाण, परिणाम स्वरूप समाजवाद स्थापित होगा। मार्क्स ने वर्ग संघर्ष को स्वीकार करके उसे समाजवाद की स्थापना का साधन बताया। इन सभी सिद्धांतों के विषय में KARL MARX के दृष्टिकोण सर्वथा स्वतंत्र रहे। KARL MARX की मौलिकता इस बात में है कि उन्होंने सिद्धांतों में संशोधन किया और केवल उन्हीं सिद्धांतों का चयन किया जिसको उन्होंने सही समझा। हीगेल की व्याख्या का उपयोग उन्होंने भौतिकवादी विकास क्रम में किया है। यही बात उनके अन्य सिद्धांतों के बारे में भी है। KARL MARX का प्रभाव। मार्क्स ने आर्थिक तथा राजनीतिक रूप से ही नहीं, साहित्य एवं कला पर भी अपना प्रभाव डाला। प्रगतिशील साहित्य एवं कला पर उनकी छाप है। इस प्रकार की कृतियाँ प्रत्येक देश में हैं। मार्क्स के जीवन काल में उनके अधिकांश प्रशंसक और अनुयायी नहीं थे। उनकी शव यात्रा में भी केवल आठ व्यक्ति ही थे, परंतु क्रमशः उनके विचार सारे संसार में फैल गए और हम ये कह सकते हैं कि आधुनिक युग में उनके समान कोई दूसरा प्रभावशाली विचारक नहीं हुआ। साम्यवादी देश तो मार्क्स को अपना मसीहा मानते हैं। अन्य लोकतांत्रिक देशों ने भी उनके आर्थिक कार्यक्रम के को सैद्धांततः माना है। भारत तथा बर्मा भी इसी श्रेणी के देश हैं। साथ ही पूंजीवादी देशों में भी मार्क्स के सिद्धांतों के प्रभाव से पूंजीवाद की कट्टरता बहुत कुछ कम हुई है। स्वाभाविक है कोई भी विचारक सदा प्रेरणा नहीं दे सकता। मार्क्स का चिंतन 19वीं शताब्दी का था और तब से एक नवीन वैज्ञानिक युग का आविर्भाव हुआ है। अणुशक्ति, अंतरिक्ष यात्रा, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग आदि ने मनुष्य को नवीन परिस्थितियों में फिर से सोचने को बाध्य किया है। मार्क्स के घटते प्रभाव का कई चीज़ें संकेत देती हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि आधुनिक समाज भौतिकवाद, दुराग्रह, असहिष्णुता, अधिनायकवाद, हिंसा, घृणा आदि को स्वीकार नहीं कर पा रहा है, जबकि मार्क्सवाद में इनके बिना कार्य चल ही नहीं सकता। Thank you very much.